Hello everyone, welcome back to our class, our twenty chapter अनुच्छेद लेखन। अनुच्छेद लेखन का अर्थ है दिए गए विषय पर कुछ इस तरह से लिखना कि विषय सार रूप में प्रस्तुत हो जाए। वास्तव में अनुच्छेद निबंध का अति लघु रूप है, जो कि हमने आपको प्रीवियस क्लास में भी बताया था कि अनुच्छेद का ही छोटा रूप, निबंध का ही छोटा रूप अनुच्छेद लेखन है। अनुच्छेद लेखन के लिए आवश्यक है कि छात्रों में सूझबूझ तथा मौलिक लेखन की क्षमता हो। छात्रों छात्रों को कुछ ऐसे विषय दिए जाते हैं जिनके संबंध में वे स्वयं कुछ सोचकर लिख पाएँ। इसके लिए आवश्यक है विषय छात्रों के जाने पहचाने हो। जो भी विषय, जो भी टॉपिक आपको दिया जाए वो आपके जाने पहचाने होने चाहिए। विषय वर्णनात्मक हो। जब छात्र वर्णनात्मक विषयों पर लिखना सीख जाएं तब विचारात्मक विषयों की ओर उन्हें मोड़ा जा सकता है। छात्र प्रारंभ में स्थूल दृष्टि का प्रयोग करते हुए देखी हुई वस्तुओं के विषय में लिखेंगे। देखी हुई वस्तुओं के पश्चात छात्र चखी हुई, सूंघी हुई और स्पर्श की गई वस्तुओं के विषय में भी वर्णन करना सीखें। यह हमारा लक्ष्य होना चाहिए। इस प्रकार धीरे धीरे वे वर्णन वर्णन से अनुभव की ओर बढ़ेंगे। यही हमारे रचनात्मक शिक्षण का उद्देश्य है। अनुच्छेद लिखते समय कुछ बातों पर ध्यान देना चाहिए। नंबर एक, विषय पर बिना किसी भूमिका के विचार प्रकट कीजिए। विषय पर बिना किसी भूमिका के विचार प्रकट कीजिए। शुद्ध एवं सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए। अनुच्छेद लिखते समय उदाहरण, पक्ष, विपक्ष, पक्ष विपक्ष तथा तर्क वितर्क से बचना चाहिए। अनुच्छेद 80 से 100 शब्दों तक सीमित होना चाहिए या रखिए। सो स्टूडेंट्स, ये रहे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो आपको अनुच्छेद लिखते समय ध्यान देना होगा। अब आइए देखते हैं बस अड्डे का पनवाड़ी, जो कि आपके सिलेबस में है। इसे आपको कंप्लीट भी करना, लिखना भी है। बस अड्डे का पनवाड़ी, बस अड्डा मीन्स स्टेशन, पनवाड़ी मीन्स पान बेचने वाला। स्टेशन के पास पान बेचने वाला आप लोगों ने देखा ही होगा, तो उसके बारे में तो आप एक पैराग्राफ आराम से लिख सकते हैं। आइए देखते हैं। संकेत बिंदु है पनवाड़ी का अड्डा, पान खाने वालों की भीड़, पान का सामान, चॉकलेट आदि रखना, लोगों के शौक पूरे करना। मेरे घर के पास क्षेत्रीय मदर डेयरी है। मेरे घर के पास क्षेत्रीय मदर डेयरी है। मदर डेयरी के ठीक पास एक बस अड्डा है।
यहाँ एक नीम का पेड़ है। मैं बरसों से इस पेड़ के नीचे एक पनवाड़ी को देख रही हूँ या देख रहा हूँ। ईंटों के बने चबूतरे पर एक बड़ी सी टीन के चौकोर ट्रे रखी हुई है, जिसमें छोटे छोटे डिब्बे और बोतलें रखी हैं। इन डिब्बों और बोतलों में कत्था, चूना, सुपारी, गुलकंद आदि रखे हैं। वह स्वयं एक पत्थर की कुर्सी पर बैठा है। पास ही एक बाल्टी पानी से भरी रखी है। पानी में पान पान के पत्ते हैं। पान वाला एक एक पत्ता निकालकर अपने सामने रखे लाल कपड़े पर रखता है और क्रम से उन पर कत्था लगाता है। कत्था और चूना लगाने के लिए उसके पास कलम नुमा लकड़ी है। मैंने उसे हमेशा फुर्ती से पान लगाते देखा है। मैंने उसे हमेशा फुर्ती से पान लगाते देखा है। उसके चारों ओर पान के शौकीनों की भीड़ लगी रहती है। वह एक ओर तो पान पर चूना और कत्था लगाता है और दूसरी ओर मीठी बोली से पान के बड़े दामों की चर्चा करता हुआ लोगों की जेबों को चूना लगाता है। सुबह से लेकर रात के ग्यारह बजे तक मैं उसे वहीं इसी मुद्रा में काम करते देखती हूँ या फिर देखता हूँ। आजकल तो उसने सिगरेट, माचिस, चॉकलेट, सुपारी, खट्टी मीठी गोलियाँ भी रखनी शुरू कर दी है। अतः अब पान के शौकीनों के अतिरिक्त चॉकलेट, सिगरेट, सुपारी आदि के शौकीन भी उसकी दुकान पर दिखाई देते हैं। शौक ही तो है, चाहे पान का हो या चॉकलेट का या फिर सिगरेट पीने का। सो स्टूडेंट्स, ये रहा अनुच्छेद लेखन बस अड्डे का पनवाड़ी, जो कि आपके सिलेबस में है। आपको इसको कंप्लीट करना है, तो इसे हिंदी फर्स्ट की कॉपी में लिख लीजिएगा। Okay, thank you class.